चलिए बच्चों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में आज हम शुरू करने वाले हैं 12th की Economics के answer key, जो कि आज Economics का पेपर था उसके answer key. बच्चों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मेरे साथ बने रहिए, answer key को सॉल्व कराता हूँ। बच्चों फर्स्ट का आंसर होगा बी, सेकंड का आंसर होगा डी, थर्ड का आंसर होगा बच्चों डी। ठीक है, थर्ड का डी होगा क्योंकि बच्चों इसमें जो सेकंड स्टेटमेंट दे रखा है कि गवर्नमेंट बजट के दो कंपोनेंट हैं, revenue budget and capital budget, बिल्कुल सही है। ठीक है, फोर्थ का आंसर होगा बच्चों सी, फिफ्थ का आंसर होगा बच्चों ए, सिक्स्थ का आंसर होगा सी। ठीक है, सिक्स्थ का आंसर सी याद रखिएगा, इनफ्लो होगा क्योंकि वैक्सीन बाहर जा रही है तो इनफ्लो होगा। सेवन्थ का आंसर होगा D, second and third. Eighth का आंसर होगा बच्चों डी। ठीक है, नाइन्थ की तरफ बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर होगा सी, टेंथ का आंसर होगा सी, इलेवेंथ का आंसर होगा बच्चों ए, क्योंकि इसमें कॉज पूछा है, ठीक है, इसलिए ये कॉज नहीं है पॉवर्टी का, ए इलेवेंथ का ए। ट्वेल्थ का आंसर होगा बच्चों सी। ठीक है, वन एंड टू बच्चों वैसे इसके तीनों ही ऑप्शन रिलेट कर रहे हैं, लेकिन वन एंड टू ज़्यादा प्रॉपर है क्योंकि क्रेडिट सिस्टम की रीच को बढ़ा दिया था इसने, फाइनेंशियल क्रेडिट सिस्टम की, और वुमेन का एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा दिया। थर्ड का आंसर होगा सी, फोर्थ का आंसर होगा बच्चों D, D promoting trade by rulers. ठीक है, फिफ्टींथ वाला क्वेश्चन आपको बिल्कुल सेम वहाँ से मिल गया CBSE के सैंपल पेपर से, जिसमें साक्षी मैडम पढ़ा रही थी, यहाँ पे दीपा मैम पढ़ा रही हैं मैनेज फ्लोटिंग या डर्टी फ्लोटिंग के बारे में। ठीक है, सिक्सटीन्थ का आंसर हो गया बच्चों ए, सेवनटीन्थ का आंसर हो गया बच्चों बी, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। यहाँ कंफ्यूज नहीं होना था आपको क्योंकि इसमें, अ, टैक्सेशन और सब्सिडी की बात की गई है तो बी आंसर है। एटीन्थ का आंसर होना था बच्चों बी। ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट गलत दे रखे हैं। नाइनटीन्थ का आंसर होगा बच्चों आपका डी। ठीक है, ट्वेंटीथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटीथ का आंसर होगा आपका डी, इंक्रीज इन प्राइस। 21 का आंसर होगा बच्चों ए, 22 का आंसर होगा बच्चों बी, 23 का आंसर होगा ए, दोनों स्टेटमेंट पूरी तरीके से ट्रू थे। ट्वेंटी फोर्थ का आंसर होगा C, expenditure on migration. 25 का आंसर होगा बच्चों ए, 26 का आंसर होगा बच्चों डी 60, 27 का आंसर होगा सी, 28 की तरफ बढ़ते हैं, 28 का आंसर होगा बच्चों सी, 29 का आंसर होगा डी। ठीक है, 29 मैंने आपको ईयर वाले में बिल्कुल सबकी डेट्स बता दी थी। थर्टीथ का आंसर होगा बी। ठीक है, 31 का आंसर होगा ए, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। 32, 31 में बच्चों नीति आयोग दे रखा था ना, बुक में नीति आयोग की जगह प्लानिंग कमीशन है, लेकिन अभी करंटली वो नीति आयोग में कन्वर्ट हो गया तो ए आंसर है। 32 का आंसर होगा बच्चों, अ, सी, 32 का आंसर है सी। ठीक है, क्योंकि रीजनिंग फॉल्स है, एक्सपेंडिचर हेल्थ है, इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता, ये कह रहा है इजीली रिवर्स्ड है, सी आंसर होगा। 33 का आंसर होगा बच्चों हमारा बी, 82। थर्टी फोर्थ का आंसर होगा सी, जीडीपी। एजुकेशन कहते हैं ना, जीडीपी का इतना परसेंट हिस्सा सरकार एजुकेशन पे खर्च कर रही है, सी आंसर होगा। 35 का भी सी आंसर होगा बच्चों। 36 की तरफ बढ़िए, 36 का आंसर होगा बी, मनरेगा। 37 का आंसर होगा सी, 1 एंड 3। 38 का आंसर होगा ए और 39 का आंसर होगा ए।
ठीक है, 40 की तरफ बढ़ते हैं। 40 का आंसर होगा बच्चों बी। ठीक है, फोर्टी, अ, 40 का बी होगा। 1 2 एंड 3 तीनों करेक्ट हैं। देखो इसमें कंफ्यूजन क्यों हो गई, उसमें इस, अ, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पूछा है कि गिवन स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग, अगर गिवन स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग देखो तो ए तो आंसर होना ही नहीं चाहिए था। ठीक है, ए आंसर नहीं होना चाहिए था, लेकिन बी और सी तो बिल्कुल करेक्ट है, तो ऑप्शन नहीं है, तो इसका आंसर तीनों ही होंगे, 1 2 एंड 3 तीनों ही करेक्ट है। डाइवर्सिफिकेशन में तीनों ही चीज़ें आती हैं। ठीक है, 41 का आंसर होगा ए, 42 का आंसर होगा बच्चों सी। ठीक है, क्योंकि इसमें कह रहा है पब्लिक गुड्स आर राइवलरियस, कहाँ होती हैं भैया, यानी अगर मैं अगर पार्क में चला गया तो पार्क खत्म हो जाएगा क्या, कि पार्क खत्म कराया मैं, ऐसा नहीं होगा, तो उसका सी आंसर है। 43 पे आते हैं, 43 का आंसर है डी, 44 का आंसर है बच्चों आपका सी, 45 का आंसर है बच्चों आपका सी। ठीक है, 45 का सी होगा। इसका सी क्यों होगा, जरा ध्यान से देखिए, कह रहा है फिस्कल डेफिसिट ऑलवेज ग्रेटर। देखो primary deficit equal to fiscal deficit minus interest payment, अगर इंटरेस्ट पेमेंट की वैल्यू जीरो हो जाए तो फिस्कल डेफिसिट और प्राइमरी डेफिसिट बराबर हो सकते हैं, लेकिन ये कह रहा है हमेशा ही बड़ा होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। सी आंसर। 46 का कंफ्यूजिंग आंसर है, 46 का बच्चों सी या डी में से हो सकता है, डी एक बार को तो भी सही लग रहा है, सी आंसर हो सकता है। ठीक है, 46 कंफ्यूजन में मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। 47 का आंसर होगा बच्चों ए, 48 का आंसर होगा बच्चों डी, 49th पे आते हैं बच्चों, 49 सेक्शन सी की तरफ, 49th का आंसर होगा बच्चों डी। देखो 49 में कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं थी। जब आपको 49 में आपसे पूछा कि मनी सप्लाई की वैल्यू बताइए, तो money supply M one equal to C plus D D plus O D, C और डी डी तो आपको कर, ऊपर दे रखी है दो वैल्यू, लेकिन ओ डी वर्ल्ड बैंक को दे रखा है। वर्ल्ड बैंक से हमें क्या लेना देना, हमें सिर्फ अपने दो से लेना देना था, तो 1 और 2 को जोड़ने की जरूरत थी, तो आपका आंसर डी बनेगा 49 का। 50 का आंसर होगा बच्चों ए, 51 का आंसर होगा ए, 52 का आंसर होगा बी, 53 का आंसर होगा डी, 54 का आंसर होगा बी, 55 का आंसर होगा बच्चों डी, 56 का आंसर होगा आपका सी, 56 का सी आंसर है, क्योंकि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स शॉर्ट टर्म नहीं होते, लॉन्ग टर्म मेजर्स होते हैं। फिर, अ, 57 का आंसर होगा ए, 58 का आंसर होगा डी, 59 का आंसर होगा सी, और सिक्सटी लास्ट क्वेश्चन 60 का आंसर होगा बच्चों हमारा सी। ठीक है, इस तरीके से बच्चों ये होगी हमारे आंसर की कंप्लीट। अ, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं आपसे अब term-2 के, अ, चैप्टर के एक्सप्लेनेशंस के साथ में, यानी term-2 की जब स्टडी करेंगे वो यूट्यूब पे ही करेंगे। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको सारा कुछ ऑनलाइन फ्री में मिल जाएगा यहाँ पर।